जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे दूसरे सेमीफाइनल मैच की, जो कि खेला जाएगा साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। दोस्तों आपको पता है जो ईडन गार्डन्स की विकेट है, ये मैच इसी ग्राउंड पे क्यों खेला जा रहा है, है ना। लेकिन उससे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद जिन्होंने भी भारत और न्यूजीलैंड के मैच में हमारी Team को फॉलो किया था। कुछ हिंट दूंगा आपको, विराट अपना कैप्टन था और रविंद्र हमारा वाइस कैप्टन था। वाइस कैप्टन हालांकि नहीं चला। हमारे पास शामी था, हमारे पास फिलिप्स था, हमारे पास मिचेल था। बस इतना बहुत है। जी हाँ, इतना बहुत है। अब आप समझ चुके होंगे कि हमारी team ultra mega clean sweep की तरफ बढ़ गई है, है ना। और जो लोग हमारी टीम्स फॉलो करते हैं, कमेंट देखिए, सब्सक्राइब किया कि नहीं किया। सबसे पहले नीचे सब्सक्राइब वाला बटन आपको दिख रहा होगा दोस्तों, जल्दी से सबसे पहले सब्सक्राइब करिए ताकि हमारे साथ जुड़िए। हमारे साथ जुड़ने के फ़ायदे देखिए। सर मेरी थर्ड रैंक आई अट्ठारह सौ बंदों में लगभग। दोस्तों अगर सौ बंदों में भी थर्ड रैंक आ जाए ना तो बहुत खुशी फील होती है कि यार मज़ा आ गया, मेरी सौ में तीसरी रैंक आई है यार, केवल दो बंदे मेरे से आगे हैं। लेकिन इसकी हज़ार में तीसरी नहीं, लगभग दो हज़ार बंदों में तीसरी रैंक आई है। तो सोचिए कितना इसे मतलब फील ही अल, अलग ही फील आया होगा। और इसकी इतनी अच्छी रैंक आई क्यों है, सबसे पहले आपको ये भी पता होना चाहिए। ये कमेंट पढ़िए, सर आपकी सारी वीडियोस मैं बिना स्किप के देखता हूँ, इसलिए ही मेरी ये रैंक आई है ना, क्योंकि वीडियो बहुत अच्छी है, वीडियो में आपको सब कुछ मिलता है। ज़बरदस्त वीडियो, नाइस वीडियो। सर आज सी पी एल में दो लाख जीत गया सर, मज़ा आ गया, इतनी नॉलेजेबल वीडियो, वाह अमेजिंग, क्या वीडियो बना रहे। वीडियो देखो तो सही पूरा एक बार, सब्सक्राइब कर लिया तो चलिए टेलीग्राम, जहाँ पे आपको Udcra की Team मिलती है। किसकी Team मिलती है? Udcra की Team मिलती है दोस्तों। केवल और केवल मेरा टेलीग्राम चैनल आपके लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे आपको ऐसा कुछ मिलता है ना जो कोई और यूट्यूबर आपको प्रोवाइड करके दे ही नहीं सकता। तो चलिए बात करते हैं अब आगे। ये कुछ लास्ट मैच के रिजल्ट है दोस्तों, कोई इंग्लैंड और नीदरलैंड का हुआ होगा। <clears throat> ये देखिए दो हज़ार बंदों में हमारी हेड टू हेड की Team, ग्रैंड लीग की Team नहीं है, हेड टू हेड की Team का पचपन रैंक आया है। अभी जैसे ही भारत का मैच खत्म होगा इसका रैंक भी मैं इसकी भी Team डाल दूंगा, जो भी मेरा रिजल्ट आएगा, हारूं जीतूं आपके सामने आ जाएगा वो रिजल्ट, टेलीग्राम पे डालूंगा। ग्रैंड लीग दोस्तों फ्री में खेल सकते हो, बैट बॉल इलेवन ने बहुत अच्छी ग्रैंड लीग लगाई है। ये देखो आप तीस की तीस टीमें फ्री में लगा सकते हो, तो एक फाइनल के लिए काफ़ी अच्छा ऑफर इसने दिया है, तो फ़ायदा उठा सकते हो। और इसने भी काफ़ी अच्छा ऑफर दिया दोस्तों, साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के मैच में आप लोगों को एक लाख रुपए का फ्री गिव अवे मिल रहा है, जो कोई और ऐप नहीं दे सकता। तो माई मास्टर इलेवन और ये बेस्ट है। लेकिन अगर आप लोग हेड टू हेड के शौकीन हैं ना, मतलब आप हेड टू हेड खेलना चाहते हो तो आप माई मास्टर इलेवन पे खेलिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रेट लगभग ना के बराबर है, यानी कि कमीशन है ही नहीं। तो मेरा एक पर्सनल एडवाइस है कि अगर आप बड़ा हेड टू हेड खेलते हो, दस हज़ार का, बीस हज़ार का, पाँच हज़ार का, दो सौ, तीन सौ, जितने का भी आप खेलते हो, तो माई मास्टर इलेवन पे खेलिए।
ईडन गार्डन्स कोलकाता। दोस्तों ये वही ग्राउंड है जिसकी कड़वी यादें एक तरीके से साउथ अफ्रीका ने समेटी हुई हैं, है ना। तिरासी रन पे भारतीय पेसर्स प्लस स्पिनर्स ने, हालांकि पेसर्स ही बोलूँगा मैं, घुटने टिकवा दिए थे। घुटने क्या सब कुछ टिकवा दिया था इनका, मतलब ख़त्म, टाटा बाय बाय सब कर दिया था इनको। और ऑस्ट्रेलिया को ये बात पता होगी दोस्तों, डेफिनेटली उसे पता है कि इस ग्राउंड पे साउथ अफ्रीका की कड़वी यादें, और वैसे भी साउथ अफ्रीका, और आपको अगर मैं एक एडवाइस दूँ ना, ऑस्ट्रेलिया खेलता है एक प्योर माइंडसेट से, वो पांच बार वर्ल्ड कप जीता हुआ है, और साउथ अफ्रीका के ऊपर चौकर्स का टैग लगा हुआ है कि सेमीफाइनल से बाहर हो जाते हैं, कभी फाइनल में ये पहुंची नहीं है Team, ये Team कभी फाइनल में नहीं पहुंची, और न्यूजीलैंड केवल एक बार फाइनल में पहुंची है। तो चौकर्स का टैग है दोस्तों साउथ अफ्रीका पे, और ऑस्ट्रेलिया पे विनर्स का टैग है दोस्तों, वो तो प्रीमियम Team है एक तरीके से, है ना। जो मैच हुआ था भारत ने दोस्तों, आप लगाइए इंग्लैंड और पाकिस्तान के बीच में ये मैच हुआ था। पाकिस्तान अच्छे खासे मार्जिन से ये मैच हार गया था। इंग्लैंड ने तीन सौ सैंतीस रन बनाए थे, लेकिन जो विकेट्स गिरे थे, विकेट्स लिए थे आप देखिए, दो विकेट लिए थे शाहीन ने, यानी कि एक पेसर ने, तीन विकेट लिए थे हैरिस रॉफ ने, फिर से पेसर, दो विकेट लिए थे वसीम ने, फिर से पेसर, यानी लगभग सभी विकेट्स पेसर ने लिए थे। और जैसे ही हम लोग सेकंड इनिंग्स में घुसे, डेविड विली वोक्स चार विकेट, अटकिंसन दो विकेट, और आदिल और मोइन को भी दो दो विकेट मिले। यानी सेकंड इनिंग में तो बंटाधार था ना, सेकंड इनिंग्स में तो ये तो कलेक्शन कर रहे थे केवल, तो वो चीज़ थी। <clears throat> आपको पता है वीडियो के साथ साथ ना मैं मैच भी देख रहा हूँ। अभी चालीस बॉलों में एक सौ दो रन बाकी हैं और कुलदीप यादव खेल रहे हैं। तो अब देखिए लगभग दस बज रहे हैं। अब ये देखिए रिसेंट वर्ल्ड कप O D I है ना, नाइन्थ को हुआ था ये मैच, हुआ था भारत और साउथ अफ्रीका ने, मतलब डंका बजा दिया था भारत ने। विकेट्स देखिए, लुंगी, मैक्रो, रबाडा, सभी पेसर्स एक एक विकेट, स्पिनर्स को भी एक एक विकेट मिला, है ना। और बात करें अगर बैटिंग की तो पहले टॉप ऑर्डर में तो भारत की तो बात ही अलग है यार, ये तो Team ही अलग है। अभी तो मतलब सब डर रहे हैं भारत से, पता नहीं क्या चक्कर है, लेकिन सब लोग, एक तो होता है कि अच्छी Team है, एक होता है खौफनाक Team है। तो भारतीय Team इस समय खौफनाक बनी पड़ी है। हालांकि जो मैच चल रहा है ना, इसमें आप लगाइए कि ना आ, क्या बोलना चाहता था मैं, भारत की बॉलिंग लाइनअप भी थोड़ी सी खोल दी है, है ना। भारत की भी बॉलिंग लाइनअप खोल दी है दोस्तों इस Team ने। न्यूजीलैंड ने बता दिया कि भारतीय बॉलर्स की भी धुलाई हो सकती है। मैं गलत नहीं बोल रहा दोस्तों, जो चीज़ है वो है। चाहे मतलब आज हार जाएगी न्यूजीलैंड, लेकिन एक तरीके से जो भी Team साउथ अफ्रीका या ऑस्ट्रेलिया जो भी फाइनल में पहुंचेगी, वो ये मैच के एनालिसिस बहुत डीपली करेगी कि किस तरीके से भारतीय पेसर्स का सामना किया जा सकता है, है ना, सोचेगी ज़रूर।
Pitch Report ये ध्यान से पढ़ना दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हिस्ट्री रही है यहाँ पे कि मिडिल ओवर्स में स्पिनर्स का बोलबाला रहा है, है ना। समरी बताएं तो यहाँ पे बैटिंग काफ़ी अच्छी होती है। ईडन गार्डन्स हमेशा के लिए बैटिंग के लिए मशहूर रहा है, है ना। ब्लैक सॉइल की, कॉटन सॉइल की यहाँ पे विकेट्स बनती है, तो जो बाउंस है वो ट्रस्टेड बाउंस है, उससे एक जैसा बाउंस रहता है। बारिश के पचास परसेंट लगभग चांस है, तो मैच तो पूरा होगा। आप ये मत सोचिए कि मैच नहीं होगा, मैच तो अच्छा खासा होगा। देखो चालीस, सैंतीस, चालीस, पैंतालीस, तैंतीस, उनचास, अड़तालीस, पचास, पचास, चांस तो है। बारिश आएगी तो सही, देखो शावर्स तो आएंगे, लेकिन तो हो सकता है जो भी Team टॉस जीतेगी वो पहले बैटिंग करना चाहे, सॉरी बॉलिंग करना चाहेगी, है ना। जो भी Team टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करना चाहेगी, ये बात तो फिक्स है, है ना। क्या बात है यार, दिल खुश हो जाता है जब मैं अपने कंप्यूटर ऑपरेटर से ना ये फोटोज़ देखता हूँ। मतलब कोई भी और यूट्यूबर आपको पिच का फोटो नहीं दिखा सकता, केवल Udcra के अलावा। ये देखो, ये बंदा प्रॉपर उस समय स्क्रीनशॉट लेता है जब लिखा आता है कि कोलकाता बाउंड्री डिस्टेंसेस कितने हैं। देखो पीछे छोटी है बाउंड्री छप्पन और अट्ठावन मीटर के सामने बहुत लंबी है दोस्तों, को पिच का फर्क पड़ जाता है ना बाईस यार्ड की। ये देखिए पिच का फोटो सब पता चल जाता है यार, काली मिट्टी की विकेट है यार, बैटिंग के लिए अच्छी है, बॉलिंग के लिए जाते हुए बहुत खतरनाक है ये पिच। ग्राउंड ही बहुत बढ़िया है ईडन गार्डन्स का, तो लगभग तिरसठ चौंसठ हज़ार की कैपेसिटी है और टेम्प्रेरी सेटिंग्स मिला के नब्बे हज़ार के आसपास इसकी गैदरिंग बन जाती है। आपस में बराबर के मैच जीते हैं। साउथ अफ्रीका भारी है यार यहाँ पे, तो साउथ अफ्रीका भारी है दोस्तों। एक सौ नौ मुकाबलों में पचपन साउथ अफ्रीका ने जीते, जबकि केवल पचास ऑस्ट्रेलिया जीते, यानी बराबर की टक्कर देते हैं साउथ अफ्रीका इसे। लेकिन अगर दो हज़ार उन्नीस के बाद की बात करें ना, तो साउथ अफ्रीका ने यहाँ पर भी सफाया किया हुआ है ऑस्ट्रेलिया का। ग्यारह में से नौ मैच साउथ अफ्रीका जीता है। आप समझ रहे हो कितना गलत आंकड़ा ये। ऑस्ट्रेलिया विनिंग चैंपियन Team दोस्तों इतनी बुरी तरीके से हारती है साउथ अफ्रीका से। तो साउथ अफ्रीका को ये रिकॉर्ड माइंड में रखना है कि यार चाहे हम चोकर्स हैं का टैग हम पे लगता है, है नहीं, वो खुद खुद अपने आप को कौन कहता है कि वो चोकर है, ठीक है। लेकिन जो इतिहास गवाह है, ऑस्ट्रेलिया ऐसे मोमेंट्स को बहुत बार झेल चुका है और हर बार एक अच्छी Team बन के बाहर निकला है। South Africa Jansen rested in last match, but इस मैच में तो वो खेलेंगे। लुंगी पिछले मैच में इंजर्ड हो गए थे, लेकिन वो बाद में आ गए थे बॉलिंग करने, तो अब पता नहीं अब सीरियस इंजरी है कौन सी इंजरी है, लेकिन आपको बताना ज़रूरी है। लामोशाने ड्रॉप किए जा सकते हैं दोस्तों, लग रहा है मुझे। मैक्सवेल अवेलेबल हो चुके हैं, यह बहुत बड़ी न्यूज़ है। जिस प्लेयर की वजह से दोस्तों ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल में गया और ऑस्ट्रेलिया की इतनी अच्छी रेपुटेशन बनी, वो प्लेयर अवेलेबल है दोस्तों। बहुत दिल से खुशी हो रही है कि मैक्सवेल अवेलेबल है यार। South Africa playing eleven, Quinton de Kock, Temba Bavuma, Dussen, Markram, Klaasen. De Kock, Dussen, Markram और क्लासन, इन चार प्लेयर्स के ऊपर इस Team का बैटिंग लाइनअप चल रहा है और इन्हीं की वजह से ये Team एक बहुत तगड़ी एक तरीके जीत निश्चित करती है।
बॉलिंग की बात करें तो मैक्रो और कॉइट्सर और लेफ्ट आर्मर क्या नाम है इसका महाराज, थोड़ा बहुत रबाडा, ये तीन बॉलर जिसकी वजह से साउथ अफ्रीका यहाँ तक पहुंचा। साउथ अफ्रीका के प्लेयर्स के स्टैट्स दोस्तों, डीकॉक ने कुछ ऐसा कर दिया और ये उनका लास्ट वर्ल्ड कप है, और पता नहीं उन्होंने रिटायरमेंट डिक्लेयर किया कि नहीं, मेरे माइंड में नहीं है अभी, लेकिन ये उनका लास्ट वर्ल्ड कप है। पारियां देखिए दोस्तों, चार चार शतक इनके, सौ रन, एक सौ नौ रन, एक सौ चौहत्तर रन, एक सौ चौदह रन, इकतालीस रन। मतलब आप लगाइए ये या तो लंबा सौ लगाते हैं या कुछ नहीं कर रहे, है ना। जबकि Virat Kohli अस्सी अस्सी पचानवे पचानवे रन की भी पारियां खेले, that's why वो इनसे लगभग सौ डेढ़ सौ रन आगे चल रहे हैं, अभी एक सौ बीस रन शायद आगे चल रहे हैं। टेम्बा बावुमा, अगर ये कैप्टन ना होते तो डायरेक्टली Team से बाहर चले जाते, डेफिनेटली दोस्तों, अगर ये कैप्टन ना होते तो Team से बाहर थे। आप देखिए कोई बड़ी पारी है ही नहीं, पैंतीस रन हाईएस्ट है, तो एवरेज भी बहुत डाउन है, सब कुछ डाउन है दोस्तों। हालांकि ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पचपन का एवरेज है, कुछ दिखाने के लिए इनके पास भी है दोस्तों। छोटा पैकेट बड़ा धमाका हम कह सकते हैं एक तरीके से। तो दोस्तों मुझे दिख रहा है न्यूजीलैंड हारने वाला है मैच, चौंतीस बॉलों में अट्ठानवे रन और छः विकेट्स नहीं बनने वाली। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, डसन डसन के नाम भी दो शतक लग चुके हैं, एक सौ आठ, साठ रन, एक सौ तैंतीस रन, छिहत्तर रन। ये बंदे ने भी इज्जत कमाई है अपनी, और बहुत जल्दी ये फैब फोर में शामिल हो जाएगा, फैब फोर बड़ा हो जाएगा, फैब फाइव फैब सिक्स बन जाएगा। कहीं ना कहीं मैं चाहता हूँ कि बाबर आजम भी उसमें शामिल हो, है ना। चाहे दोस्तों मैं पाकिस्तान की बहुत बजाता हूँ, लेकिन देखो प्लेयर है तो तारीफ़ करनी बनती है दोस्तों, अच्छा प्लेयर है। हालांकि उनसे ज़्यादा रिजवान ज़्यादा बेटर प्लेयर है, लेकिन वो नहीं शामिल होंगे, शामिल तो फिर बाबर आजम ही होंगे ना। अब देखिए, हालांकि मैं एक प्लेयर और को भी शामिल करना चाहूँगा, उसका नाम मैं बाद में बताऊँगा दोस्तों। तो बड़ी Team का नहीं, वो छोटी Team का प्लेयर है दोस्तों। दस मैचों में चार सौ दो रन है इसके, बहुत तगड़ा स्ट्राइक रेट है दोस्तों। रिसेंट फॉर्म की बात करें मार्करम की को आप लगाइए, ठीक है यार, छप्पन रन भी है, एक सौ छः भी है, बयालीस भी है, साठ भी है, इक्यानवे भी है दोस्तों। मैं थक गया हूँ लेकिन फिर भी वीडियो बन रही है दोस्तों, अच्छी खासी वीडियो बनेगी। आगे देखते हैं, हेनरिक क्लासन, बड़ी पारियाँ, दो दो शतक हैं दोस्तों, नब्बे रन भी शतक के बराबर ही है। लेकिन पिछले चार मैच देखिए, बारह, पंद्रह, एक, दस, मतलब जिन्होंने लिया है थोड़ा सा गुस्सा भी आ रहा होगा कि साला हमने लिया तो कुछ भी नहीं कर रहा, है ना। मैंने लिया, हालांकि कभी भी नहीं लिया, मैंने जब शतक लगाया तभी मेरे पास नहीं था, शायद नब्बे में होगा, पता नहीं, ध्यान नहीं है। डेविड मिलर, वार्नर बोलने वाला था, डेविड मिलर चौबीस, ग्यारह, तिरपन, उनतीस, चौंतीस, तरतालीस, उनतालीस। तो इतनी कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पारी नहीं खेले तो इग्नोर किया जा सकता है। जेंसन एक विकेट, तीन विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट। मतलब यार ड्रीम वर्ल्ड कप है इनका, ड्रीम, मजा आ रहा है देख के।
केशव महाराज आठ मैच ग्यारह विकेट, रिसेंट देखिए दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, एक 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 दो दो, ड्रीम वर्ल्ड कप है इनका भी। कगिसो रबाडा साउथ अफ्रीका के लिए ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पंद्रह मैचों में उनतीस विकेट है बंदे के, जीरो एक एक दो एक दो तीन दो, बेस्ट रिकॉर्ड। लुंगी पता नहीं अब खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे। कॉइट्जर चार दो दो तीन तीन एक तीन, बेस्ट परफॉर्मेंस। स्टार्टिंग के ओवर्स जेंसन करेगा, लुंगी करेगा, रवाडा करेगा। मिडिल ओवर्स कॉइट्जर करेगा, रवाडा नहीं करेगा, महाराज और मार्कराम। डेथ ओवर्स वही चारों पेसर्स। यहाँ पे देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड आपको मिलेंगे। हेजलवुड ने सात बार आउट किया है डेढ़ सौ बॉलों में लगभग। बाकी अरे अरे मैक्सवेल मैक्सवेल ने चौहत्तर बॉलों में केवल पैंतीस रन खाए हैं, ये रिकॉर्ड देखना चाहिए यार आपको। चार बार आउट भी किया है, तो डीकॉक जैसे ही आएंगे दोस्तों मैक्सवेल बॉलिंग करेंगे, ये बात श्योर है, मैक्सवेल बॉलिंग करेगा ही करेगा। यहाँ पे नॉर्मल है, यहाँ पर भी नॉर्मल है, ये रिकॉर्ड देखना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों। स्टॉइनिस ने क्लास नहीं, क्लासन ने धुलाई भी बहुत किया है ऐसे तो फिर छोड़ो। Possible playing eleven Australia winning champion team दोस्तों, पांच बार की champion. David Warner left handed, Travis Head left handed batting, Mitchell Marsh पिछले मैच में शतक वीर, स्टीवन स्मिथ दोस्तों just hold just hold on, there is an important call right now, will be coming in a second. तो दोस्तों मैं बोला था बहुत जल्दी आ जाऊंगा, हाँ मैं आ भी चुका हूँ दोस्तों, आपको पता भी नहीं लगा है ना। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया Team आपने देख चुकी है, तो मुझे लगता है कि मार्नस बाहर ही रहेंगे, स्टॉइनिस को मौका मिलेगा है ना। डेविड वार्नर क्या प्लेयर है दोस्तों, क्या प्लेयर है, परफॉर्मेंस देखिए, एक सौ तिरसठ, एक सौ चार, इक्यासी और तिरपन, यानी दो शतक दो अर्धशतक, अच्छी खासी फॉर्म में है वार्नर। और जब भी मौका होता है, दस्तूर भी होता है, तो ये बंदा चलता ज़रूर है, है ना। ट्रेविस हेड की बात करते हैं एक पीछे करके, केवल एक मैच में बड़ा सैकड़ा आया था, बड़ा नहीं था हालांकि, केवल सैकड़ा ही था, उसके अलावा कोई ज़्यादा बड़ी पारी इनके बल्ले से मुझे देखने को नहीं मिली, है ना। आगे देखते हैं मिचेल मार्श, ये बंदा फॉर्म में है दोस्तों, एक सौ सतहत्तर रन, बहुत तगड़ी फॉर्म में, बहुत ज़्यादा तगड़ी फॉर्म में है ये बंदा, बॉलिंग भी कर रहा है, है ना। स्टीव स्मिथ ये भी अच्छी फॉर्म में है दोस्तों, देखो अर्धशतक तक तो ये भी लगा के जाएगा। इंग्लिश इंग्लिश कुछ नहीं करेगा, बोल रहा आगे चलिए। आगे देखते हैं ग्लेन मैक्सवेल दोस्तों, सातवें आसमान से भी अगर कोई ऊपर आसमान है तो वहाँ पे इनका कॉन्फिडेंस पहुँच गया होगा अभी तक।
मार्कस स्टोइनिस ले सकते हो, इस वेन्यू पे बासठ रन बनाए हैं, लेकिन कुछ खास तो परफॉर्मेंस नहीं कर रहा, सीधी सी बात है, कोई खास परफॉर्मेंस ये बंदा नहीं कर रहा, तो वो चीज़ भी आपको माइंड में ज़रूर रखनी है अभी, राइट। आगे देखते हैं पैट कमिंस, नहीं दोस्तों लास्ट दो मैचों में विकेट लेस है, तो वो चीज़ भी माइंड में रखनी है कि लास्ट दो मैचों में विकेट आपको नहीं मिला है, है ना। मिचेल स्टार्क एक विकेट, दो विकेट, इसको ले सकते हो। हेजलवुड को भी ले सकते हो दोस्तों, हेजलवुड भी बुरी चॉइस नहीं है आपके लिए, हेजलवुड बहुत अच्छी चॉइस है। आगे देखते हैं एडम जैम्पा, इसको ज़रूर लेना है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। तो मिचेल स्टार्क, हेजलवुड और पैट कमिंस ओपनिंग बॉलिंग करेंगे, है ना। लेकिन मैक्सवेल दोस्तों बॉलिंग ज़्यादा करेगा, क्यों? क्योंकि सामने वाली Team में दो तीन लेफ्टी है, उसका फ़ायदा मैक्सवेल ज़रूर उठाएगा। वार्न, अरे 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 ये देखिए दोस्तों, लुंगी ने इकतालीस बॉलों में केवल चौबीस रन दिए और चार बार आउट किया। रबाडा ने तीन बार आउट किया ट्रेविस हेड को, ये रिकॉर्ड आपको देखना चाहिए। बाकी नॉर्मल है, बाकी नॉर्मल है। अरे ये नॉर्मल नहीं है। इंग्लिश को रबाडा ने चौदह बॉलों में पंद्रह रन खा के तीन बार आउट किया, तो ये रिकॉर्ड आपको देखना चाहिए। Prime players de Kock, Dussen, Markram, Klaasen, वही चारों लिखे हैं मैंने। बॉलिंग में भी जो बॉलर्स मैंने बोले थे वही लिखे हैं, मैक्रो, महाराज, रबाडा और कॉइट्जर। ये दोस्तों पाँच और तीन आठ प्लेयर आपके बेस्ट है। इनकी तरफ से देखिए वार्नर लिखा है मैंने, ट्रेविस हेड मैं नहीं लिखना चाहता था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की थोड़ी Report के अकॉर्डिंग मैंने लिख दिया, अदरवाइज मैं लिखना नहीं चाहता था। मार्श को लिखा है मैंने, स्टीव को लिखा है, मैक्सवेल को लिखा है। बॉलिंग मैंने सारी लिखी है क्योंकि अगर कोलैप्स हुआ तो फिर दोस्तों विकेट्स कोई भी लेके जा सकता है। बाकी ये Team देखिए दोस्तों, ये आपको खुद स्टडी करनी है, ये आपके लिए। बाकी मेरा विनिंग स्क्रीनशॉट दोस्तों थोड़ी देर में डल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।